UPPCL ने अपना रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और यहाँ पे Assistant Engineer की वैकेंसी अवेलेबल है। अगर आपने बी बी टेक किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो और सैलरी की बात करें तो सिक्सटी थाउजेंड तक आपको सैलरी मिल जाएगी। तो क्या है इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या होगा इसका सिलेक्शन प्रोसेस और आप इसमें कैसे अप्लाई कर सकते हैं, सभी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक जरूर देखिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना ताकि जो भी एलिजिबल है वो इसमें अप्लाई कर सकता है। आपने लास्ट कुछ वीडियो को बहुत बढ़िया रिस्पांस दिया, I hope same response आप इस वीडियो को दोगे। तो इस वीडियो के लिए लाइक का टारगेट रखते हैं हंड्रेड लाइक्स, तो जल्दी आके इस वीडियो को लाइक कीजिए और 24 आवर्स में हंड्रेड लाइक कंप्लीट कर दीजिए ताकि ऐसे वीडियो बनाने के लिए मुझे मोटिवेशन मिलता रहे। आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बताना चाहूँगा। मैंने लास्ट वीडियो में आपको प्रीप्लैडर ऐप के बारे में बताया था, जहाँ पे प्रीप्लैडर के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे एक LIVE Session होने वाला था। मैंने आपको कहा था कि अगर आप वो LIVE Session पूरा देखते हो तो आपके लिए एक सरप्राइज आने वाला है, जो कि मेरे नेक्स्ट वीडियो में, मतलब इस वीडियो में मैं आपको उस सरप्राइज के बारे में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में मैं आपको एक क्वेश्चन पूछने वाला हूँ उस स्ट्रीम रिगार्डिंग, मतलब उस स्ट्रीम में जो भी सिखाया गया था उसके रिगार्डिंग मैं आपको इस वीडियो में क्वेश्चन पूछने वाला हूँ। और अगर आप उसका आंसर राइट देते हो तो आपको प्रीप्लैडर का GATE 2022 का ड्रीम टीम का फ्री सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। आपको वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, वो भी सिक्स मंथ के लिए। मतलब आप उससे अपना गेट का प्रिपरेशन कर सकते हो, जो कि आपके लिए बहुत बढ़िया बात होने वाली है। तो ये लाइव स्ट्रीम कौन सा था और इस पर क्या क्वेश्चन है उसके बारे में बात करते हैं।
तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था GATE 2022 regarding preparation session PrepLadder के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे होने वाला है, जो कि IC Fabrication और feature length of IC Fabrication पे होने वाला था। और ये जो सेशन थे वो 15 नवंबर को दोपहर के 2 बजे हुआ था। I hope आपने ये सेशन पूरा देखा होगा। तो इसी सेशन पे मैं आपको इस वीडियो में एक क्वेश्चन पूछने वाला हूँ। तो क्वेश्चन है, find the relationship between feature length and wavelength and gap G for the transfer of pattern shown below. तो यहाँ पे आपको पैटर्न दिया गया है, इस पैटर्न का आपको रिलेशनशिप फाइंड आउट करना है फीचर लेंथ और वेवलेंथ और गैप के बीच में। अगर आप वो परफेक्ट फाइंड आउट करते हो तो मतलब आपको एक इक्वेशन फॉर्म करना है, जो इक्वेशन आपका आंसर रहेगा।
I hope आपको पता चल गया रहेगा क्या क्वेश्चन है। तो जल्दी से जाके इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए ताकि आप में से कोई एक लकी स्टूडेंट को प्रीप्लैडर का सिक्स मंथ का ड्रीम टीम का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। तो जल्दी से जाके इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट में जाके लिख दीजिए। तो अभी बात करते हैं UPPCL ने जो रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन निकाला उसके बारे में। तो क्या ही ये नोटिफिकेशन, Assistant Engineer का नोटिफिकेशन क्या है उसके बारे में बात करते हैं।
अभी बात करते हैं उत्तर प्रदेश पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने जो Assistant Engineer की वैकेंसी निकाली है उसके बारे में। तो यहाँ पे क्या वैकेंसी है उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो advertisement for post of assistant engineer trainee electrical electronics telecommunication और कंप्यूटर IT के लिए ये वैकेंसी होने वाली है।
तो उसको डिटेल में बात करते हैं। तो यहाँ पे मैं नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया, आप यहाँ पे देख सकते हो इलेक्ट्रिसिटी सर्विस कमीशन मतलब मतलब UPPCL की रिक्रूटमेंट के नोटिफिकेशन के बारे में। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो भी नोटिफिकेशन है वो भी यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो यहाँ पे Assistant Engineer (Trainee) की वैकेंसी है इलेक्ट्रिकल के लिए। तो इलेक्ट्रिकल की वैकेंसीज की बात करें तो अनरिजर्व के लिए 24 वैकेंसी है, EWS के लिए 7 वैकेंसी, NCL के लिए 14 वैकेंसी, SC के लिए 30 वैकेंसी, ST के लिए कोई भी वैकेंसी नहीं है। बट यहाँ पे जो OBC और SC category जो रहेगी वो यूपी डोमिसाइल होनी चाहिए, मतलब यूपी का सर्टिफिकेट होना चाहिए आपका, OBC का, EWS का, SC का, ST का, तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। बाकी जो स्टूडेंट्स है वो अनरिजर्व में अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पोजीशन की बात करें तो Assistant Engineer (Trainee) इलेक्ट्रॉनिक्स और टेलीकम्युनिकेशन के लिए वैकेंसी है, उनके लिए टोटल अनरिजर्व 8 वैकेंसी है। EWS के लिए 1 वैकेंसी, OBC के लिए 2 वैकेंसी, SC के लिए 3 वैकेंसी, ST के लिए कोई वैकेंसी नहीं है। यहाँ पे Assistant Engineer (Trainee) के लिए वैकेंसी है कंप्यूटर साइंस के लिए, कंप्यूटर साइंस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए यहाँ पे वैकेंसी है। अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए यहाँ पे 12 वैकेंसी है, EWS के लिए 2, OBC NCL के लिए 6, SC के लिए 4 वैकेंसी यहाँ पे अवेलेबल है। और यहाँ पे सैलरी की बात करें तो सैलरी जो है वो 7 पे कमीशन पे रहेगी। स्टार्टिंग जो सैलरी रहेगी वो 59,500 से सैलरी आपकी स्टार्ट हो जाएगी। इसके साथ साथ आपको बहुत सारे अलाउंसेस भी मिलने वाले हैं जो UPPCL के अकॉर्डिंग होंगे। यहाँ पे हम क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे आपको सफिशिएंट नॉलेज होना चाहिए हिंदी लैंग्वेज का, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। इलेक्ट्रिकल की पोस्ट के लिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग होना बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब degree of electrical engineering, B B tech किया है आपने इलेक्ट्रिकल से तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। इलेक्ट्रॉनिक्स और टेलीकम्युनिकेशन की बात करें तो यहाँ पे आपने डिग्री की है इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन से या फिर टेलीकम्युनिकेशन से, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट पोजीशन की जो बात है वो है कंप्यूटर साइंस। कंप्यूटर साइंस से अगर आपने डिग्री ली है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे डिप्लोमा वाले एलिजिबल नहीं है। लास्ट वीडियो मैंने जो बनाया था वहाँ पे डिप्लोमा वाले एलिजिबल थे और बट यहाँ पे बी बी टेक वाले एलिजिबल है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने बी बी टेक किया है इलेक्ट्रिकल से, इलेक्ट्रॉनिक्स से या फिर कंप्यूटर या फिर IT से, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम एज लिमिट 21 ईयर्स होने वाली है। मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो 40 ईयर्स एज लिमिट होने वाली है। सो, यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे दो स्टेज में होने वाला है। पहला आपका एग्जाम होगा, एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद आपको इंटरव्यू के लिए अपीयर होना पड़ेगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो सकता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बहुत सारी चीज़ें होती है, बट यहाँ पे दो मेन प्रोसेस जो है वो है एग्जाम और उसके बाद है इंटरव्यू। तो यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें तो आपके लिए अलग अलग सेंटर्स रहेंगे, जैसे इलाहाबाद, अलीगढ़, वाराणसी, आगरा, कानपुर, बरेली, लखनऊ, गाजियाबाद, मेरठ, झांसी, मुजफ्फरनगर, ग्रेटर नोएडा जैसी सिटी में आपका यहाँ पे सेंटर होने वाला है। यहाँ पे जो एग्ज़ाम होने वाली है उसमें कुछ चीज़ें रहेंगी जो आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी रहने वाली है, 25% की निगेटिव मार्किंग रहेगी, मतलब आप कोई क्वेश्चन रॉन्ग करते हो तो आपके पॉइंट ट्वेंटी फाइव मार्क्स डिडक्ट किए जाएंगे। अगर आप राइट करते हो तो आपको 1 मार्क अवार्ड किया जाएगा।
और सिलेबस की बात करें तो यहाँ पे 75% जो क्वेश्चन है वो आपके बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग से आएंगे। उसके बाद 10 जो क्वेश्चन है वो जनरल नॉलेज और अवेयरनेस से, तो नेक्स्ट जो 10 क्वेश्चन है वो रीजनिंग और एप्टीट्यूड से, 5 जो क्वेश्चन है वो जनरल या हिंदी से आने वाले हैं। तो इस तरह से आपका पैटर्न रहने वाला है। सिलेबस की बात करें तो सिलेबस जो है वो GATE 2021 के बेसिस पे रहेगा। यहाँ पे मेंशन किया गया है जो सिलेबस रहेगा वो GATE 2021 के बेसिस पे होने वाला है। और यहाँ पे ट्रेनिंग पीरियड भी रहने वाला है, तो ट्रेनिंग पीरियड पे आपको सभी चीज़ें सिखाई जाएगी। अभी बात करते हैं इसकी एप्लीकेशन फ़ी की। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो यहाँ पे एट ट्वेंटी सिक्स रुपये एप्लीकेशन फ़ी रहेगी एस सी कैंडिडेट के लिए। जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए one one eight zero application fee होने वाली है। इसके अलावा भी जो अदर कैंडिडेट है उनके लिए भी 1180 की एप्लीकेशन फ़ी होने वाली है। तो यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में बात करते हैं। तो आपको क्या करना है, ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से डायरेक्टली विजिट कर सकते हो। वहाँ पे जाके आपको अपना लॉगिन करना है, पहले रजिस्टर करना है, रजिस्टर करने के बाद लॉगिन करना है, लॉगिन करने के बाद आपको आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है और एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के बाद आपको एप्लीकेशन फ़ी पे करनी है और इस तरह से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हो। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं तो एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो चुके हैं 12 नवंबर से और आप लास्ट डेट की बात करें तो 2 दिसंबर तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो इसी पीरियड में आपको अप्लाई करना है। और एग्जाम डेट की बात करें तो एग्जाम डेट जो है वो सेकेंड वीक ऑफ जनवरी में होने वाला है। तब तक आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर दीजिए और इसके लिए प्रिपेयर करना शुरू कर दीजिए।
आई होप आप सभी को समझ में आया रहेगा। फिर भी आपको इस रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में या फिर एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछना, मैं डेफिनेटली आपको हेल्प करूंगा। और GATE 2022 का जो क्वेश्चन है उसका आंसर ज़रूर कमेंट बॉक्स में देना, ताकि आप में से कोई एक लकी विनर बन सकता है जिसको प्रीप लैडर का ड्रीम टीम का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट मिल सकता है, वो भी 6 मंथ के लिए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।